राजनेतिक लड़ाई है मगर राजनेतिक लड़ाई के पीछे विचारधारा की लड़ाई कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया घटबंदन ये जो अम्बेटकर जी का सम्विधान है इसको आप अच्छी तरह देखिए ये जो सम्विधान है इसकी रक्षा करने का काम कर रही है इसको बचाने का काम कर रही है बीजेपी और आरेसेस सम्विधान को अम्बेटकर जी के सम्विधान को गांदी जी के सम्विधान को खतम करने की कोशिश कर रही है कुड़े दान में फेकने की कोशिश कर रही है यह है लड़ाई यह सम्विदान बहुत पुरानी किताब है इसमें जो सोच है यह नई सोच नहीं है यह हजारों साल पुरानी सोच इसके अंदर है इसमें अम्बेटकर जी की सोच है गांदी जी की सोच है बिर्सा मुंडा जी की सोच है फूले जी की सोच है गुरू नानक जी की सोच है नराइन गुरू बसवना जो भी हिंदुस्तान के महापुर्ष रहे हैं उनकी सोच इस किताब में है एक प्रकार से ये हिंदुस्तान की जनता की आत्मा है और अगर आज इस देश में गरीबों को अधिकार है जो आप वोट डालने जाओगे वो आपका अधिकार है जमीन का अधिकार है जल का जंगल का अधिकार है अगर वो मिला है तो वो ये इस किताब ने दिया है इसके कारण आप लोगों को हम सब को मिला इस किताब से पहले जो भी राजा महराजा करना चाहते थे वो करते थे कोई उनसे पूछ नहीं सकता था जो मन करता था वो कर जाते थे इसके बाद Constitution सम्विधान के बाद हिंदुस्तान के हर नागरिक को एक वोट मिला है इस सम्विधान में समानता के बादे में लिखा है भाईचारे के बादे में लिखा है इसका रंग जरूरी नहीं है कि राहूल गांदी लाल किताब दिखा रहा है नरेंद्र मोदी जी इसका रंग जरूरी नहीं है जो इसके अंदर लिखा है जो आपने पूरी जिन्दगी भर नहीं पड़ा है वो जरूरी है क्योंकि अगर आप इस किताब को खोल देते और इसको पढ़ लेते तो जो आप करते हो जो नफरत फैलाते हो एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाते हो अरब पतियों का लाकों करोर रुपे करजा माफ करते हो देश में नफरत हिंसा फैलाते हो आप नहीं करते आप हिंसा नफरत इसलिए फैलाते हो क्योंकि आप संविधान के नहीं हो संविधान में कहीं नहीं लिखा कि हिंदुस्तान के एक नागरिक को दूसरे नागरिक से लड़ाई करनी चाहिए एक नागरिक को दूसरे नागरिक की हिंसा करनी चाहिए कहीं नहीं लिखा कि धर्मों को लड़ाना चाहिए जातों को लड़ाना चाहिए प्रदेशों को भाष्चाओं को लड़ाना चाहिए और ये काम BJP और RSS के लोग 24 गंटा करते हैं बंद कमरों में करते हैं ये देखिए ये किताब खाली नहीं है देख लीजिए इस किताब में हिंदुस्तान की हिस्ट्री है हिंदुस्तान का इतिहास है भारत की आत्मा है किसानों के सपने हैं मज़़ूरों के सपने है गलितों की रिस्पेक्ट है पिछों की भागीदारी है सब कुछ इस किताब में है और नरेन मोदी और RSS के लोग इस किताब को मिटाना चाहते हैं मैं आपसे यहां बोलने आया हूँ कि मोधी जी छोड़ो दुनिया की कोई ताकत इस किताब को नहीं मिटा सकती क्योंकि यह हिंदुस्तान की आक्मा है और अगर मिटाना है मोधी जी छुपके मत कीजिए, सामने आजाईए मैदान में और मिटाने की कोशिश कीजिए, फिर पता लगेगा आपको हिंदुस्तान की जंता क्या करीड़ी आपके साथ हम नरेंद मोदी से ड़ते नहीं है छपपनिज की छाती मन की बात इन चीजों से हम ड़ते नहीं है नरेंद मोदी जी अरब पतियों की कट पुतली है जो अरब पति कहते है वो नरेंद मोदी करते है अरब पति आपकी जमीन चाहते है अरब पति आपका जल चाहते है आपका जंगल चाहते है नरेंद मोदी आपको मन की बात सुनाएंगे फिर अम्बानी जी की शादी में चले जाएंगे आपको पाट सिकाएंगे लंबे-लंबे भाशन करेंगे और फिर शाम को अम्बानी जी की शादी में जाएंगे खाना खाएंगे नाच गाना देखेंगे भाईयों और बेहनों सोला लाख करोर रुप्या सोला लाख करोर रुप्या गरिवों का पैसा छीन कर नरेंद्र मोदी जी ने अरब पतियों का माफ किया है महराश्टर में चुनाव चल रहा है वहाँ पे झाल